राधे राधे दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ आलू की एक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी और इसका नाम है अचारी आलू। अचारी आलू बनाएंगे Baby Potato से, छोटे वाले जो आलू होते हैं ना उससे बनाएंगे अचारी आलू। बहुत ज़्यादा टेस्टी, तीखा, चटपटा, खट्टा सा इसका टेस्ट होगा। एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए रेसिपी आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आलू को अच्छे से साफ़ करके कट कर लिए। एक आलू को दो भाग में कट किए हैं और इसका छिलका हम नहीं हटाए हैं, बस अच्छे से साफ़ कर लीजिए। छिलका के साथ ही इसे बनाइएगा, बहुत अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आएगा। अब सबसे पहले एक मसाला हमें तैयार करना है, तो इसके लिए एक पैन चढ़ाए हैं, इसमें डालेंगे एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच जीरा और यहाँ पे एक चम्मच ये सौंफ है। सब छोटा वाला चम्मच से हम डाल रहे हैं। आधा चम्मच काला सरसों, आधा चम्मच ब्लैक पेपर, एक चम्मच अजवाइन डाल दिए हैं। थोड़े से दाने मेथी के डालेंगे और यहाँ पे तीन साबुत लाल मिर्ची डाल दिए हैं। इसको हल्का सा बस भून लीजिए ताकि ये क्रिस्पी हो जाए और जब हम इसे पीसे ना तो ये अच्छे से पिसा जाए। तो यहाँ पे ये भुना गया है, इसका कलर चेंज नहीं कीजिएगा, बस ये ठंडा हो जाएगा ना तब हम इसे दरदरा पीसेंगे। तो बहुत ज़्यादा आपको भूनने की ज़रूरत नहीं है इसको। अब फिर से पैन में डालेंगे तेल, एक बड़ी चम्मच, और सरसों तेल में इसे बनाइएगा क्योंकि अचार ना सरसों तेल में ज़्यादा अच्छा बनता है। अब इसके फोड़न में आप चाहे तो पंच फोड़न भी डाल सकते हैं, पर हम यहाँ पे पीला वाला सरसों आधा चम्मच और थोड़ा सा कलौंजी डाले हैं और थोड़े से मेथी के दाना डाल दिए हैं। बस तीन चीज़ डाले हैं यहाँ पे। आप चाहे तो पंच फोड़न भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और उसके बाद आलू डाल दीजिए और अब हम इसे भूनेंगे। तो गैस का फ्लेम मीडियम और स्लो के बीच रखिएगा। थोड़ी थोड़ी देर के लिए हम इसे कवर भी करते रहेंगे क्योंकि कच्चा आलू है तो ढक के भूनेंगे ना तो ये पकता भी रहेगा। तो थोड़ी थोड़ी देर पे आप इसे चला दीजिए, फिर कवर कर दीजिए। ऐसे आप चार पाँच मिनट तक इसे भूनिएगा। तो अब हम इसमें नमक डाल देते हैं। टेस्ट के अनुसार आप नमक डाल दीजिए। नमक डाल देने से ये जल्दी पक जाएगा। तो नमक डाल दिए हैं, अच्छे से मिक्स कर देते हैं। फिर से हम इसे कवर कर देंगे और तब तक आप इसे पका लीजिए जब तक आलू पूरी तरह से पक ना जाए। बीच बीच में आप इसे चलाते रहिएगा और चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आलू बहुत अच्छे से भुना भी चुका है और चेक कर लिए हैं हम, ये पक भी गया है। तो अब इसमें हम मसाले डाल देंगे। गैस का फ्लेम आपको यहाँ पे बिल्कुल कम कर देना है। तो सबसे पहले जो मसाला भुने थे ना उसे हम पीस लिए हैं, मोटा मोटा ही पीसे हैं और ये पूरा मसाला नहीं डालेंगे, एक चम्मच ही मसाला डालिएगा। और चिंता मत कीजिए, ये जो मसाला है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। इस मसाले को ना आप किसी भी सब्जी में, पराठे में यूज कर सकते हैं। यहाँ पे मिर्ची पाउडर डाल दिए हैं आधा चम्मच, और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिए हैं। अच्छे से मिला लीजिए और अब हम इसे थोड़ी देर के लिए फिर से कवर कर देंगे ताकि ये मसाला सब जो हम डाले हैं ना, इसका टेस्ट आलू के अंदर तक अच्छे से रस बस जाए। तो करीब दो तीन मिनट ढक के इसे और हम पका लिए हैं। गैस का फ्लेम ना बिल्कुल कम ही रखिएगा क्योंकि सूखे मसाले हैं, ये जलने लगेंगे। और यहाँ पे नींबू का जूस हम डाल देंगे, आधा नींबू का जूस है, एक चम्मच डेढ़ चम्मच के करीब नींबू का जूस ज़रूर डालिएगा क्योंकि अचार में खट्टापन ना हो तो अचार अच्छा नहीं लगेगा। ढेर सारा कटे हुए धनिया का पत्ता डाल देंगे, इसे अच्छे से मिला लीजिए, गैस बंद कर दीजिए और इसे सर्व कीजिए। आप चावल दाल के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी सर्व कीजिए। एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा आपको पसंद आने वाली है ये चटपटी खट्टी तीखी अचारी आलू। एक बार ज़रूर बनाइएगा, बताइएगा कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। रेसिपी अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें बता दीजिए ताकि हम उसे सुधार सकें। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।